नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Satyendra Guru ji पे। दोस्तों इस Video में आपको बताएंगे reasoning के 15 अति महत्वपूर्ण प्रश्न के बारे में, इसीलिए आप लोग Video के अंत तक जरूर बने रहिएगा। इस Video में आपको किस तरीके के प्रश्न के बारे में बताएंगे दोस्तों, जैसे कि प्रश्न हम लोग के सामने दिया है, प्रश्न है त्रिभुज की संख्या ज्ञात करें। हमारे पास ये आकृति जो दी गई है इसमें कितना त्रिभुज है यही बताना है। इसके लिए चार ऑप्शन दी गई है, ठीक है। और भी प्रश्न है, तीन बिंदु के विपरीत सतह ज्ञात करें, यानी तीन बिंदु जहां पर, जैसे यहाँ पर तीन बिंदु है ना, इसके विपरीत सतह पर कितना बिंदु होगा यही हम लोगों को बताना है, ठीक है। और ये पार्ट नंबर हम लोगों का बावन है दोस्तों, ये पार्ट नंबर हम लोगों का बावन है दोस्तों। जिसने पार्ट नंबर इक्यावन तक नहीं देखे हैं तो इस चैनल के वीडियो सेक्शन में जाकर जरूर देख लीजिए, क्योंकि सारे पार्ट मोस्ट इम्पोर्टेंट और रिपीटेड प्रश्न का है, ठीक है। तो आइए दोस्तों देखते हैं पहले नंबर प्रश्न से। चलिए, पहला प्रश्न आप लोगों का कोडिंग डिकोडिंग से है और ये प्रश्न क्या पूछा गया है इसको ध्यान से देखेंगे। पहला प्रश्न है, क्या प्रश्न कह रहा है ध्यान से कह रहा है किसी कूट भाषा में यदि करण करण को 45 लिखा जाता है तो उस भाषा में अरुण को कैसे लिखा जाएगा, ठीक है। इसके लिए चार ऑप्शन दी गई है। आप लोग Video को रोक लीजिए और अपने से ट्राई कीजिए और ज़रूर कमेंट करके बताइएगा कि आपने कितने प्रश्न सही कर पाए हैं, ठीक है। चलिए हम बताते हैं मेरे दोस्त। सबसे पहले यहाँ पर हम लोग देखेंगे, जैसे करण लिखा है ना, करण, इस करण को उसने 45 कैसे लिखा है इसको देखेंगे। यहाँ पर करण लिखा गया है, इसको 45 कैसे लिखा है। उसी प्रकार यहाँ पर जो अरुण है ना, इनको हम लोग लिख देंगे यहाँ पर क्वेश्चन मार्क के जगह पर चलेंगे तो यहाँ पर क्या लॉजिक लगेगा उसको पहचानेंगे। इसके जो प्लेस वैल्यू होते हैं उनको ऐड करके देखते हैं क्या 45 आ रहा है कि नहीं। तो के का स्थान अल्फ़ाबेट में ग्यारह होता है, ए का स्थान एक होता है, आर का स्थान अठारह होता है और फिर यहाँ ए का स्थान एक होता है और एन का स्थान चौदह होता है। इन सारे को तुम ऐड करके देखो 45 आ रहा है कि ना। सबको ऐड करो, ग्यारह एक बारह, बारह हो गया, बारह में अठारह को जोड़ेंगे तीस हो जाएगा, तीस में हम चौदह को जोड़ेंगे चौवालीस हो जाएगा, चौवालीस में एक को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा मेरे भाई, पैंतालीस हो जाएगा। इसका मतलब करण का जो प्लेस वैल्यू है ना अल्फ़ाबेट में, अंग्रेजी वर्णमाला में जो इनका प्लेस होता है उनको ऐड करने के बाद पैंतालीस आ जा रहा है। सिमिलरली इस यहाँ पर भी उसी प्रकार कर देंगे, ए का स्थान एक, आर का स्थान होता है अठारह, यू का स्थान होता है इक्कीस और एन का स्थान होता है चौदह। इन सबको आपस में हम ऐड करते हैं। इन सबको जब हम ऐड करेंगे तो कितना होगा ध्यान से देखिएगा। और इसको कैसे ऐड करेंगे हम लोग देखो, एक और इक्कीस, इक्कीस गो एक गो मिला देंगे तो कितना हो जाएगा, बाईस गो। अब बाईस में हम अठारह को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा मेरे भाई, चालीस हो जाएगा। और चालीस में हम चौदह को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, चौवन हो जाएगा। और चौवन कौन सा ऑप्शन में दिया है भाई, चौवन ऑप्शन नंबर ए में दिया है। ठीक है, तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग इस क्वेश्चन को समझ चुके होंगे। अब हम लोग बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है दो नंबर, श्रृंखला को पूरा करें। हमारे पास देख रहे हैं ये सीरीज दिया दिया है। इस सीरीज में क्या होता है एक्चुअल में, जो खाली खाली स्थान दिख रहा है ना, इसके जगह पे हमें लेटर को भरना होता है। तो सबसे पहले इसको हम कैसे सॉल्व करते हैं, इसको हम लोग सॉल्व करते हैं ग्रुपिंग मेथड से। और ग्रुपिंग मेथड क्या कहता है, जितना भी इसमें लेटर है सारे लेटर को तुम काउंट करो, काउंट करो, एक दो तीन चार, जो खाली खाली स्थान है उसको भी काउंट करना होता है मेरे भाई। ठीक है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह। इसमें टोटल कितना लेटर है मेरे भाई, टोटल जो लेटर है वो पंद्रह है। तो इस पंद्रह को हम लोग तोड़ सकते हैं तीन आ गुना पाँच के ग्रुप में। तीन पचे कितना हो जाएगा पंद्रह। या तो तीन तीन के ग्रुप में तोड़ेंगे या फिर हम पाँच के ग्रुप में तोड़ेंगे। तो मेरे दोस्त सबसे पहले तुम इसको पाँच पाँच के ग्रुप में तोड़ लो, पाँच के ग्रुप में तोड़ो और आंसर निकालो। अगर आंसर आ जाता है तो ठीक है, और नहीं आता है ना तो तीन तीन के ग्रुप में हम लोग तोड़ेंगे, चलेंगे। तो पाँच पाँच के ग्रुप में तोड़ेंगे, एक दो तीन चार पाँच, एक ग्रुप बना, एक दो तीन चार पाँच, एक ग्रुप बना, एक दो तीन चार पाँच, पाँच पाँच का हमने तीन ग्रुप बना लिया। ठीक है, अब हम देखेंगे क्या ये तीनों का तीनों ग्रुप आपस में सेम है कि डिफरेंट है। तो यहाँ पर देखेंगे मेरे भाई, फर्स्ट ग्रुप का फर्स्ट ग्रुप का थर्ड लेटर टी है और सेकेंड ग्रुप का तीसरा लेटर भी टी है। यहाँ तक तो बात क्लियर है। अच्छा एक बात और देख रहे हैं, फर्स्ट ग्रुप का लास्ट लेटर टी है और सेकेंड ग्रुप का लास्ट लेटर टी है और थर्ड ग्रुप का लास्ट लेटर टी है। इसका मतलब ये ग्रुप जो है ना, सारे के सारे ग्रुप आपस में सेम है। तो सेम है तो किसी भी ग्रुप को तुम देखकर किसी ग्रुप को तुम पूरा भर लो और उसके कॉपी करके सब ग्रुप बना लो। जैसे यहाँ पर हम तीसरा ग्रुप को भरते हैं, तीसरा ग्रुप में तीसरा जो लेटर है ना ये खाली है, तो तीसरा लेटर क्या है, किसी इन दोनों में से देखकर भर लो। तो तीसरा यहाँ भी टी है, तीसरा यहाँ भी टी है, तो इसका मतलब यहाँ पर क्या आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा टी। हमारा जो ग्रुप बन चुका Q B T R T, Q B T R T. अब इसको देखकर इन दोनों को भर लो, यहाँ पर क्या आ जाएगा, क्यू आ जाएगा, क्यू बी टी, उसके बाद यहाँ पर क्या आ जाएगा आर टी। इसको देखकर इसमें भर लो क्यू, उसके बाद में क्या आ जाएगा बी आ जाएगा, क्यू बी, उसके बाद में टी, उसके बाद में आर आ जाएगा। अब हमारा ग्रुप कंप्लीट हो चुका है। हम आंसर अब इसका निकालेंगे। आंसर कैसे करते हैं, सबसे पहले यहाँ पर क्या भरा है तो बी भरे हैं तो बी आएगा।
सबसे पहले बी भरे हैं तो बी आएगा, उसके बाद में आर भरे हैं तो आर आएगा, उसके बाद यहाँ पर क्यू भरे हैं तो क्यू आएगा, उसके बाद यहाँ पर आर भरे हैं तो आर आएगा, उसके बाद यहाँ पर टी भरे हैं तो टी आएगा। अब देखो मेरे दोस्त, यहाँ पर B R Q R T, B R Q R T, B R Q R T किस ऑप्शन में दिया है, तो ऑप्शन नंबर बी में दिया है, इसीलिए इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो गया। तो इस प्रकार से बनाते हैं हम लोग क्वेश्चन को, ठीक है। तो इस तरीके के मुझे पूरा भरोसा हो चुका है कि आप अब अच्छे से सॉल्व कर सकते हैं। अगले क्वेश्चन की ओर अब हम लोग चलेंगे। अगला क्वेश्चन तीन नंबर क्या कहता है, संध्या और रामानी पूर्व की दिशा की ओर देख रही है, ठीक है। संध्या 45 डिग्री वामावर्त और फिर 135 डिग्री दक्षिणावर्त घूमती है। संध्या के विपरीत सम्मुख होने के लिए रामानी को कितना घूमना पड़ेगा। चलिए, हमारा डायरेक्शन का प्रश्न है तो सबसे पहले हमें डायरेक्शन तो बनाना पड़ेगा, तो हम डायरेक्शन यहीं पे बनाते हैं। देखो, जब भी हम लोग पेपर पे मेरे दोस्त डायरेक्शन बनाते हैं तो कुछ इस प्रकार से बनाते हैं। देखो, पेपर पे डायरेक्शन बनाते समय ये बात को ध्यान में रखा जाता है कि हमेशा ऊपर में उत्तर होता है, और जब ऊपर में उत्तर हो गया तो इसका विपरीत होता है दक्षिण, तो नीचे में दक्षिण होना मजबूरी है, बिल्कुल। और हमारा जो दाहिना हाथ होता है ना, उधर हमेशा पूर्व होता है, तो इधर जब पूर्व हो गया तो इसका अपोजिट हमारे बाएं साइड हो जाएगा पश्चिम। ये बात को समझ रहे हैं आप लोग, बिल्कुल। अच्छा, हमारी ये चार मुख्य दिशाएं होती है और इन चारों दिशाएं यहाँ भी 90 डिग्री का कोण बनता है, यहाँ भी 90 डिग्री का कोण बनता है, यहाँ भी 90 डिग्री का कोण बनता है, यहाँ भी 90 डिग्री का कोण बनता है। चार मुख्य दिशाएं हो गई और चार उप दिशा भी होती है, वो कौन कौन सी होती है उसको भी हम बनाते हैं। चार हमारी उप दिशा भी होती है। देखो चार उप दिशा कौन कौन सी होती है, जैसे यहाँ देखो चार ये मुख्य दिशा थी, चार उप दिशा भी होती है। कौन कौन से? उत्तर और पूर्व के बीच को मेरे दोस्त बोला जाता है, जानते हैं क्या? उत्तर और पूर्व बोला जाता है। और दक्षिण और पूर्व के बीच वाले दिशा को बोला जाता है दक्षिण और पूर्व, ठीक है। अच्छा, दक्षिण और पश्चिम के बीच को बोला जाता है दक्षिण और पश्चिम, ठीक है। अच्छा, दक्षिण पश्चिम, यहाँ पर उत्तर और पश्चिम के बीच को दिशा को बोला जाता है उत्तर पश्चिम। ये बात को आप लोग सबको को समझना पड़ेगा। चलिए, तो यहाँ तक किसी भी भाई को कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा, हम जान रहे हैं अच्छे से। चार मुख्य दिशाएं होती है और चार उप दिशाएं होती है। अच्छा, किसी भी मूल दिशा और उप दिशा के बीच, जैसे यहाँ पर उत्तर पूर्व और पूर्व के बीच में जो एंगल बनेगा 45 डिग्री का बनता है, उत्तर पूर्व और उत्तर के बीच में भी 45 डिग्री का बनता है। ये बात को सब कोई को समझना पड़ेगा। अब हम इस क्वेश्चन को चुटकी बजाते हैं, सॉल्व कराते हैं कि आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं। क्वेश्चन कर रहे हैं, संध्या और रामानी पूरब दिशा की ओर खड़ा है, यानी पहले जो उसकी स्थिति थी वो किस दिशा में खड़ा है, इन दोनों, ये दो दोनों जो है ना वो पूरब दिशा में खड़ा है, यानी पहला स्थिति उसकी पूरब दिशा में है।
ठीक है, पहला स्थिति उसने पूरब दिशा की ओर खड़ी है। ठीक है, क्वेश्चन कह रहे हैं संध्या 45 डिग्री वामावर्त घूमती है। 45 डिग्री वामावर्त का मतलब होता है मेरे दोस्त, दक्षिणावर्त का मतलब होता है घड़ी जिस प्रकार चलती है बाएं से दाहिने तरफ घड़ी के दिशा में, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। और वामावर्त का मतलब होता है घड़ी के उल्टे दिशा में घूमना, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, घड़ी के विपरीत दिशा में। दाहिने से बाएं की तरफ मुड़ना वामावर्त कहलाता है और बाएं से दाहिने की तरफ मुड़ना दक्षिणावर्त कहलाता है। ठीक है, चलो तो यहाँ पर क्वेश्चन जो बताया गया है कि जो संध्या है वो 45 डिग्री वामावर्त मुड़ती है, यानी पहले वो पूरब दिशा में थी तो 45 डिग्री मुड़ के जाएगी तो कहाँ पर आ जाएगी, दूसरी स्थिति वो आ जाएगी उत्तर पूरब दिशा में। ठीक है, उसके बाद उस क्वेश्चन बोल रहा है कि फिर 135 डिग्री दक्षिणावर्त घूमती है, 135 डिग्री दक्षिणावर्त घुमाना है। अब दक्षिणावर्त घुमाने का मतलब वो घड़ी के चलने की दिशा में 135 डिग्री, बिल्कुल यहाँ से यहाँ तक वो आ जाएगी कितना, 45 डिग्री, और 135 घुमाना तो केवल यहाँ पर आ जाएगी पूरब दिशा में। उसकी जो तीसरी बार वो मूव करेगी तो वो सॉरी तीसरी बार जो मूव करेगी वो दक्षिण दिशा में आ जाएगी। क्यों? क्योंकि 45 डिग्री पर आएगी पूरब में और 90 डिग्री 45 और 90 को हम लोग जोड़ देंगे तो 135 डिग्री हो जाएगा। तो यहाँ से वो डायरेक्ट आ जाएगी दक्षिण दिशा में 135 डिग्री घूमने पर। अब देखो मेरे दोस्त 135 डिग्री घूमने पर वो तो दक्षिण दिशा में आ चुकी है, लेकिन क्वेश्चन बोल रहा है संध्या के विपरीत सम्मुख होने के लिए रामानी को कितना घूमना पड़ेगा। यानी संध्या के विपरीत जाने के लिए वो पूरब दिशा में है, इसको जाना है विपरीत, यानी उत्तर दिशा में चली जाएगी तो दक्षिण का विपरीत हो जाएगा बिल्कुल। तो ये पूरब से जाएगी दक्षिण में रामानी तो कितना मुड़ना होगा, 90 डिग्री वामावर्त घूमना होगा। इसका राइट आंसर ऑप्शन डी, यानी 90 डिग्री घड़ी के चलने के उल्टे दिशा में जाएगी तभी तो दोनों एक दूसरे के विपरीत होंगे, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा मेरे भाई। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर अब हम लोग चलते हैं। अगला क्वेश्चन है 4 नंबर दिया है कि ब्लड रिलेशन का प्रश्न है मेरे दोस्त। और ब्लड रिलेशन में हम लोग करते क्या है, जहां भी पुरुष जेंडर होता है उसको त्रिभुज में बंद कर देते हैं और महिला जेंडर के लिए हम सर्किल में बंद कर देते हैं। ये दो पॉइंट को ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन कह रहे हैं पी क्यू का पिता है, देखो ध्यान से, जो पी है ना मेरे भाई, जो पी है वो क्यू का पिता है तो क्यू से ऊपर आ जाएगा पी, पी क्यू का पिता है तो पी से क्यू से ऊपर पी आएगा। अब पिता है इसका मतलब पुरुष जेंडर है, इसीलिए इसको हमने बंद कर दिया त्रिभुज में। ये बात को आप लोग समझिएगा विशेष रूप से, ठीक है। चलेंगे आगे, क्वेश्चन 2 नंबर कहता है आर पी का भाई है, जो आर है ना वो पी का भाई है तो आर पी का भाई है तो आर यहाँ पर बन जाएगा, आर पी का भाई है।
ध्यान से देखिएगा, आर जो है वो पी का भाई है तो पी के संगे संगे बनेगा। अब भाई है इसीलिए इसको भी बंद करना होगा त्रिभुज में, क्योंकि पुरुष जेंडर है। आगे क्वेश्चन कहता है एस टी का भाई है, तो यहाँ पर एस और टी से कोई पॉइंट लिंक नहीं कर रहा, तो इसको अभी हम छोड़ देंगे। यहाँ देखेंगे टी क्यू का भाई है, देखो ध्यान से, जो टी है वो क्यू का भाई है, जो टी है मेरे भाई वो क्यू का भाई है, तो क्यू के संगे संगे आ जाएगा। आप भाई है इसका मतलब पुरुष जेंडर है, इसीलिए इसको त्रिभुज में बंद करेंगे। आगे क्वेश्चन कहता है एस टी का भाई है, जो एस है देखो ध्यान से, जो एस है मेरे भाई वो टी का भाई है, जो एस है वो टी का भाई है, तो एस आ जाएगा यहाँ पर, एस आ जाएगा यहाँ पर। अब भाई है इसीलिए इसको भी बंद करना होगा त्रिभुज में, ठीक है, त्रिभुज में। और क्वेश्चन पूछ रहा है तो एस का चाचा कौन है, एस का चाचा कौन है भाई, तो देखो एस का भाई टी, और इसका क्यू का लिंग मालूम नहीं है, लेकिन क्यू या तो या तो क्यू पुरुष होगी तो एस का भाई होगा, अगर क्यू महिला हुई तो एस की बहन होगी। और क्यू के पिता है पी, तो इसका मतलब पी जो है एस के पिताजी होंगे, बिल्कुल। अब पिताजी के भाई कौन है, आर, तो एस का जो चाचा हो जाएंगे मेरे भाई आर हो जाएंगे। और आर को कौन से ऑप्शन में रखा गया है, तो आर को ऑप्शन ए में रखा गया है, इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर अब हम लोग चल रहे हैं, क्वेश्चन संख्या पाँच की तरफ। क्वेश्चन संख्या पाँच है, कथन और निष्कर्ष से लिया गया है। कह रहा है सभी बसें कारें हैं और सभी जलायन कारें हैं। ओहो, यहाँ देखेंगे जितना भी बस है ना, जितना भी बस है, ये सभी बस, जितना भी ये बस का सर्किल है, ये सभी बस किन के भीतर आ जाएंगे, सभी बस जो है एक कार के भीतर आ जाएंगे। ये क्या है, सभी बस कार के भीतर आ जाएंगे। एक पॉइंट और है, सभी जलायन कारें हैं, जलायन, सभी जलायन का जो सर्किल है ये भी कार के भीतर आ जाएगा। तो इसका जो venn diagram बना कुछ इस प्रकार से बना। और हम लोगों से निष्कर्ष क्या पूछा जा रहा है उसको ध्यान से देखेंगे। निष्कर्ष पूछा जा रहा है सभी कार्य, सभी कार्य जलायन है। मेरे भाई यहाँ पर ध्यान से देखेंगे, जो कार का सर्किल है ये बारह वाला है और जो जलायन का सर्किल है ये छोटा वाला है। क्या सभी कार जलायन के भीतर में आ रहा है? नहीं आ रहा है, इसीलिए हमारा निष्कर्ष एक गलत हो गया। दूसरा, सभी बसें कारें हैं। देखो बस का सर्किल इतना है, ये सारे का सारे बस जो है ना ये कार के भीतर में आ रहा है, इसका मतलब ये बात बिल्कुल सही है। तो हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, केवल दो सही है, ऑप्शन नंबर सी, केवल दूसरा, इसका राइट आंसर ऑप्शन सी। ठीक है भाई। अच्छा मेरे दोस्त, अभी तक आपने वीडियो को अगर लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर लीजिए, और चैनल पर नए हैं तो बिल्कुल SUBSCRIBE करना ना भूलिएगा मेरे दोस्त, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर अब हम लोग बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन क्या है, छः नंबर, काफ़ी इंपॉर्टेंट है और कैलेंडर का प्रश्न है मेरे दोस्त। आजकल ये रेलवे में बहुत पूछा जाता है और रेलवे का <clears throat> भर्ती आ रही है, उसमें इसका प्रयोग बहुत होगा। देखो कह रहा है वर्ष 2020 का कैलेंडर कौन से वर्ष के समान होगा? वर्ष 2020 का कैलेंडर कौन से वर्ष के समान होगा? मेरे भाई देखो, पहला तरीका आपको बताते हैं डायरेक्ट भेड़ा कर्ठ मेथड, देहाती मेथड। देहाती मेथड क्या कहता है, जैसे 2020, ये बताइए 2020 है, ये लीप ईयर है कि जनरल वर्ष है, यानी साधारण वर्ष है कि अधिवर्ष है। मेरे भाई इसको चेक करने के लिए हम चार से भाग देकर चेक कर कहते हैं, और लीप ईयर चेक करने के लिए हम लोग करते क्या है, लास्ट के दो अंक अगर चार से पूरा पूरा कट जाता है, इसका मतलब इस संख्या भी पूरा चार से कटेगा, तो जो बीस है वो चार से पूरा पूरा कटता है। इसका मतलब जो 2020 है ना भाई, जो 2020 है ये क्या है, एक लीप ईयर है। लीप ईयर का मतलब हो गया अधिवर्ष है। तो मेरे भाई ध्यान से देखना, कोई भी कैलेंडर, कोई भी कैलेंडर अगर लीप ईयर है तो उसमें 28 वर्ष के बाद पुनः वह कैलेंडर ज्यों का त्यों रिपीट हो जाएगा। जैसे मान लेते हैं कि 1 जनवरी 2020 को अगर सोमवार है ना, तो 28 वर्ष के बाद जो अगला कैलेंडर होगा, 28 वर्ष में जो रिपीट होता है अगला कैलेंडर, वो भी 1 जनवरी 2020 को सोमवार ही होगा, यानी जो दिन यहाँ उसी दिन वहाँ, इसी का मतलब कैलेंडर रिपीट बोलते हैं। तो ये 2020 क्या है, एक साथ लीप ईयर है, तो 28 वर्ष के बाद रिपीट हो जाएगा, तो 28 इसमें हम लोग ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा 8 और दो दो चार, यहाँ पर हो जाएगा 0, यहाँ पर हो जाएगा 2, 2048 आ गया। लेकिन मेरे भाई 2048 तो कोई ऑप्शन में नहीं दिया है, इसका मतलब 2048 भी लीप ईयर है, फिर से 28 वर्ष इसमें और ऐड कर देंगे, क्योंकि फिर से 28 वर्ष के बाद रिपीट होगा। तो 48 में 28 को जोड़ेंगे तो हो जाएगा छिहत्तर, दो हज़ार छिहत्तर, और 2076 मेरे भाई ऑप्शन बी में दिया है, इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा सही, ठीक है, इसका राइट आंसर ऑप्शन बी। अच्छा मेरे भाई दूसरा तरीका क्या है, जिस ये तो हमारा हो गया डायरेक्ट ट्रिक। दूसरा जो तरीका है वो क्या है, दूसरा जो तरीका है मेरे भाई वो जानते हैं क्या है, वो बाई ऑप्शन जाएंगे और मेथड से सॉल्व करते हैं। मेथड क्या कहता है, इसका जो प्रोसेस है प्रोसेस से सॉल्व करना। अगर मान लेते हैं कि ऑप्शन ए सही है, अगर हमने मान लिया कि ऑप्शन ए सही है, तो मेरे भाई जानते हैं क्या करेंगे, ऑप्शन ए सही है ना, तो 2020 और 2044 के बीच जो विषम दिन होनी चाहिए वो जीरो आएगा, तभी जाकर कैलेंडर समान होगा। 2024, अ, 2044 और 2020 के बीच विषम दिन जीरो आना चाहिए। चेक करते हैं तो यहाँ पर सबसे पहले 2044 में से हम अंतर निकालते हैं 2020 का।
ठीक है, 2044 में से 2020 का हम लोग अंतर निकालते हैं तो कितना आता है मेरे भाई, कितना आता है, 24 वर्ष आता है। ठीक है, और इस 24 वर्ष में आए हुए लीप ईयर को भी हमें ऐड करना होता है। ठीक है, इस 24 वर्ष में आए हुए लीप ईयर को भी हमें ऐड करना होता है। तो यहाँ पर सबसे पहले लीप ईयर कौन कौन से आया होगा, 2020 एक तो लीप ईयर है, 2020 है, उसके बाद 24, 2020 एक लीप ईयर है, उसके बाद 2024 लीप ईयर है, उसके बाद मेरे भाई <clears throat> 2030, उसके बाद में कौन से हो जाएगा 2020, 2024, 2030, 2030 नहीं, सॉरी 30 नहीं, 30 नहीं है, 30 लीप ईयर नहीं है। 24 के बाद आ जाएगा 28, उसके बाद आ जाएगा 32, उसके बाद में आ जाएगा 36, उसके बाद में आ जाएगा 40 और उसके बाद में आ जाएगा 44। कितना लीप ईयर है, 1 2 3 4 5 6 7, 7 लीप ईयर है मेरे भाई। तो इसमें 7 हम लोग ऐड कर देंगे, बस 7 ऐड करेंगे। यहाँ पर 7 ऐड करेंगे तो 24 7 कितना हो जाएगा, 31। 31 को 7 से भागा देंगे, रिमाइंडर कितना बचेगा, 3। जबकि ये नहीं हो सकता, क्यों? क्योंकि रिमाइंडर 0 बचेगा तभी जाकर वो विषम दिन कहलाएगा। उसी प्रकार हम चेक करेंगे, ऑप्शन नंबर अगर मानते हैं बी सही है तो इसको 2000 जो 76 लिखा हुआ है ना, 2000 जो 76 है इसमें से हम लोग घटाएंगे 2020 को। ठीक है, 2076 में से 2020 को घटाएंगे तो कितना हो जाएगा यहाँ पर छप्पन, छिहत्तर में से 20 जाएगा तो कितना बचेगा मेरे भाई, 56 बचेगा। ठीक है, आई 56 में आए हुए लीप ईयर को भी ऐड करना होगा, इस 56 में आए हुए लीप ईयर को भी ऐड करना होगा। ये बात को समझ रहे हैं आप लोग। देखो यहाँ 76 में से 2020 घटा तो कितना बचा, 56। इस 56 में आए हुए लीप ईयर को भी ऐड करना होगा। अच्छा, लीप ईयर हम लोग कैसे निकालते हैं मेरे भाई, जो 56 वर्ष आया है इसको 4 से भागा देंगे, 4 से भागा देंगे तो कितना हो जाएगा, 4 एकम 4, 4 चौका 16, 14 लीप ईयर इसमें आ जाएगा। तो 56 में हम लोग 14 को जोड़ देंगे, 56 में 14 को जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, 56 और 14 कितना हो जाएगा मेरे भाई, 70 हो जाएगा। और 70 को 7 से भागा देंगे तो कितना हो जाएगा मेरे भाई, सात कम सात, यानी पूरा पूरा कट जाएगा, रिमाइंडर आएगा 0। इसका मतलब हम लोगों को 0 ही चाहिए। जो भी वर्ष में अगर विषम दिन 0 आता है वो कैलेंडर हमारा समान वर्ष का होगा। तो इसीलिए इसका राइट आंसर भी आप प्रोसेस से भी जा सकते हैं या ट्रिक से भी जा सकते हैं, लेकिन याद रहे कोई भी कैलेंडर अगर लीप ईयर है तो वो 28 वर्ष के बाद रिपीट हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन क्या कहता है। अगला जो क्वेश्चन है त्रिभुज की संख्या बताइए। मेरे दोस्त एक काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है और मज़ेदार भी है, इसीलिए इसको हमने थंबनेल के रूप में लगाया हुआ है। देखो यहाँ पर हम लोग त्रिभुज कैसे काउंट करेंगे ध्यान से देखिएगा। जैसे मान लेते हैं हमारा ये लाइन है, ये त्रिभुज है, इस वाले त्रिभुज में टोटल कितना त्रिभुज है भाई, इसको अलग से जूम करके हम बनाते हैं यहाँ पर समझाने के लिए। ऐसे बना हुआ है, देख रहे हैं, और एक लाइन ऐसे बना हुआ है। तो ये बताइए इसमें टोटल कितना त्रिभुज है मेरे भाई? इसमें एक छोटा त्रिभुज ई है और एगो बड़ा त्रिभुज ई है। तो इस लाइन से कितना त्रिभुज बना है? दो त्रिभुज बना है। तो ये बात को आपको समझ में आ चुका है कि ये जो लाइन है इस लाइन से कितना त्रिभुज बन रहा है, तो एक ही छोटा वाला एक ही बड़ा वाला, इस लाइन से टोटल दो त्रिभुज बना है, ठीक है। अच्छा, अब हम इस लाइन पे चलेंगे तो इस लाइन से कितना त्रिभुज बना है, सिमिलरली यहाँ भी उसी प्रकार एक तो बड़ा वाला और एक छोटा वाला, यहाँ से भी कितना त्रिभुज बना है, तो यहाँ से भी दो बना है। और देखेंगे मेरे भाई यहाँ से इस लाइन से कितना त्रिभुज बना है, सिमिलरली यहाँ से एक बड़ा वाला और एक ही छोटा वाला। अब ये ना कहिएगा कि भैया इसको काउंट काहे नहीं कर रहे, इसको तो हम पहले ही काउंट कर चुके हैं, यहाँ पर इस वाले को पहले ही काउंट कर चुके हैं, तो इसको हम काहे लेंगे। तो इस लाइन से टोटल दो त्रिभुज बना है, एक ही बड़ा वाला और एक ही छोटा वाला, देख रहे हैं, एक ही छोटा वाला। तो इसमें कितना त्रिभुज हो गया मेरे भाई, यहाँ पर हो गया दो त्रिभुज इससे बनेगा। अच्छा, यहाँ पर देखें कि इसमें टोटल कितना त्रिभुज बना है इसमें, तो यहाँ पर इसमें जो टोटल त्रिभुज बना एक ही बड़ा वाला और एक ही छोटा वाला, यहाँ से भी मेरे भाई दो त्रिभुज बना है, यहाँ से भी दो त्रिभुज बना है, ठीक है। ये बात को आपको समझ में आ गया है। अच्छा, ये बताइए इस लाइन से कितना त्रिभुज बना है, इस लाइन से, तो इस लाइन से हम लोग देख रहे हैं एक तो ये पूरा बड़ा वाला बना है, ठीक है। अच्छा, एक ये छोटा वाला बना है और एक नीचे बना है, तो नीचे वाला इसमें काउंट हम लोगों ने कर चुका है। तो एक ई पूरा बड़ा वाला और एक ई छोटा वाला, तो इसमें एक एगो ई छोटा वाला बन गया है, यहाँ से भी दो बना है। अब इनको हम ऐड कर देंगे, कितना हो जाएगा, सारे को ऐड करके देखते हैं, सारे को दो प्लस दो प्लस सबको तुम ऐड करो मेरे भाई, ठीक है, सबको ऐड करो, कितना हो जाएगा, दो दो चार दो छः दो आठ और दो दस, यानी यहाँ पर टोटल दस त्रिभुज है मेरे भाई। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए, ठीक है, ऐसे बनाया जाता है इस क्वेश्चन को, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर अब हम लोग बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है श्रृंखला को पूरा करना है। हमारे पास एक सीरीज दी गई है, अड़तीस के बाद सैंतीस, उसके बाद अड़तीस, बयालीस, इक्यावन, उसके बाद सड़सठ, उसके बाद क्वेश्चन मार्क है। ये क्वेश्चन मार्क के जगह क्या आएगा यही बताना है। सबसे पहले यहाँ पर क्या है, सैंतीस है, उसके बाद में क्या है, अड़तीस है, है ना, सैंतीस के बाद में क्या है, अड़तीस है, अड़तीस के बाद में क्या है, बयालीस है, बयालीस के बाद में क्या है, इक्यावन है, और इक्यावन के बाद में क्या है, सड़सठ है, और इस सड़सठ के बाद में क्वेश्चन मार्क है। तो यहाँ पर क्या लॉजिक लगेगा उसको देखेंगे। सबसे पहले सैंतीस से एक बना है, अगर हम एक का स्क्वायर कर दे तो अड़तीस बन सकता है, क्योंकि एक का स्क्वायर होता है एक, सैंतीस में एक जुटेगा अड़तीस बन जाएगा। सिमिलरली अड़तीस से बयालीस बनाने के लिए यहाँ प्लस का एक का स्क्वायर किया गया, यहाँ अगर हम प्लस का ध्यान से देखेंगे मेरे भाई, यहाँ पर अगर हम प्लस का दो का स्क्वायर कर दें तो दो का स्क्वायर कितना होता है मेरे भाई, दो का स्क्वायर होता है चार, अड़तीस में चार हम लोग जोड़ेंगे तो बयालीस बना देगा। अच्छा बयालीस से देखो यहाँ जो बयालीस है, बयालीस से इक्यावन बनाने के लिए क्या किया गया है, यहाँ पर प्लस का तीन का स्क्वायर किया गया। तीन का स्क्वायर कितना होता है तो नौ होता है, बयालीस में नौ जोड़ेंगे तो बिल्कुल इक्यावन बना देगा। यहाँ देखो इक्यावन से सड़सठ बना है, इसमें क्या किया गया है, प्लस का चार का स्क्वायर किया गया। चार का स्क्वायर कितना होता है मेरे भाई, चार का स्क्वायर सोलह होता है। इक्यावन में सोलह को हम लोग जोड़ेंगे छः एक सात पाँच एक छः, बिल्कुल सड़सठ बनेगा। तो ये बताइए सड़सठ से क्वेश्चन मार्क बनाने के लिए क्या करना होगा, सड़सठ से क्वेश्चन मार्क बनाने के लिए प्लस पाँच का स्क्वायर करना होगा, ठीक है। और पाँच का स्क्वायर कितना होता है, पच्चीस होता है। तो हमें क्या करना होगा फाइनली, ये जो सड़सठ लिखा हुआ है इसमें पाँच का स्क्वायर पच्चीस को ऐड करना होगा। कितना हो जाएगा, सात और पाँच बारह के दो हासिल कितना एक, चार छः और दो आठ है एक हासिल कितना नौ, बिरानवे इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो कि ऑप्शन तीन में दिया गया है। क्वेश्चन मार्क की जगह पर क्या आ जाएगा, बिरानवे आ जाएगा मेरे भाई, इसीलिए इसका राइट आंसर ऑप्शन तीन हो गया सही, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग इस क्वेश्चन को समझ चुके होंगे, इसीलिए अब हम लोग अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है नौ नंबर, विषम की पहचान करें। हमारे पास चार ऑप्शन दी गई है, इसमें से विषम की पहचान करना है। देखो यहाँ त्रिभुज है, यहाँ समानांतर चतुर्भुज है, यहाँ वर्ग है और यहाँ आयत है। तो मेरे भाई त्रिभुज कैसा होता है इसको बनाते हैं। त्रिभुज कुछ इस प्रकार से होता है। आयत कैसा होता है तो आयत ऐसा होता है। अच्छा समानांतर चतुर्भुज कैसे होता है, समानांतर चतुर्भुज ऐसे होता है, ठीक है। अब वर्ग कैसे होता है, वर्ग तो इसकी चारों ही भुजा आपस में बराबर होते हैं, वर्ग इस प्रकार से होते हैं। तो ये बताइए, ये बताइए मेरे दोस्त, इनमें सबसे अलग कौन सा हो जाएगा। हम सभी लोग देख रहे हैं त्रिभुज ओ आकृति है, त्रिभुज मैथ की ओ ज्यामितीय आकृति है जिसमें तीन भुजा होती है, और समानांतर चतुर्भुज आयत और वर्ग, ये तीनों में चार भुजाएं होती है। देख रहे हैं यहाँ भी चार है, यहाँ भी चार है, यहाँ भी चार है, जबकि यहाँ क्या है तीन है। इसीलिए इनमें सबसे अलग हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, क्योंकि त्रिभुज में तीन भुजा होती है और बाकी सब में चार भुजा होती है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर अब हम लोग बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है ये भी श्रृंखला का, श्रृंखला को पूरा करना, ये भी सीरीज का है। जैसे यहाँ पर अल्फाबेट का सीरीज दो दिया है, जैसे यहाँ पर सी है, सी ए, उसके बाद में क्या है एफ और डी है, उसके बाद में आई और जी है, उसके बाद में यहाँ पर एल और जे है, यहाँ पर ओ और एम है, है ना। यहाँ पर है क्वेश्चन मार्क, और यहाँ पर क्या है यू और एस है, और यहाँ पर क्या है एक्स और भी है। ये बात को समझ रहे हैं आप लोग, नहीं समझ, यहाँ पर और छोटा करके लिखने दे, नहीं हट रहा है। यहाँ पर क्या है सी और ए है, आट नहीं रहा है, पूरा जगह कम पड़ गई इसलिए पूरा बनाते हैं। सी और ए है, एफ और डी है, ये बात को समझ रहे हैं, एफ और डी है, यहाँ पर आई और आई और जी है, यहाँ पर एल और जे है, यहाँ पर क्या है ओ और एम है, यहाँ पर क्या है क्वेश्चन मार्क है, यहाँ पर क्या है यू और एस है, और यहाँ पर क्या है एक्स और भी है। अब देखो इसमें क्या लॉजिक लगाया गया है। तो सबसे पहले यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि सी से एफ बना है, एफ से आई बना है, आई से एल बना है, एल से ओ बना है, ओ से क्वेश्चन मार्क बनेगा, क्वेश्चन मार्क से यू बनेगा और यू से एक्स बनेगा। इनमें क्या लॉजिक है देखो मेरे भाई, हम सभी लोग देख रहे हैं सी से एफ बना है, प्लस का तीन किया गया, एफ से आई बना है, प्लस का तीन किया गया है, ठीक है। यहाँ आई से एल बना, प्लस का तीन किया गया, एल से ओ बना, प्लस का तीन किया गया, ओ से क्वेश्चन मार्क बनेगा तो प्लस का तीन ही करना होगा। जब सब में प्लस तीन कर रहे हैं तो जो ओ का स्थान होता है अल्फ़ाबेट में वो पंद्रह होता है, पंद्रह में तीन जुटेगा तो क्या हो जाएगा अठारह, अठारहवां लेटर आर होता है। अब आर में प्लस का हम तीन करेंगे बिल्कुल यू बनेगा, यू में प्लस का हम तीन करेंगे बिल्कुल एक्स बनेगा। अब हम लोग यहाँ पर देखेंगे सेकेंड लेटर में, सेकेंड लेटर ए से डी बना प्लस का तीन, डी से जी बना प्लस का तीन, जी से जे बना प्लस का तीन, जे से एम बना प्लस का तीन, एम से प्लस का तीन कर देंगे, एम का जो स्थान होता है तेरह, तेरह में तीन जुटेगा सोलह हो जाएगा, सोलहवां लेटर पी होता है, पी में तीन जुटा बिल्कुल एस बनेगा, एस में तीन जुटा बिल्कुल भी बना। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आर और पी, आर और पी, आर और पी को किस ऑप्शन में रखा है, ऑप्शन नंबर डी में आर और पी को रखा है, इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा सही। ठीक है मेरे भाई, चलिए अगला क्वेश्चन की ओर अब हम लोग बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा क्या कहता है, कह रहा है पांच bag A B C D और ई किसी ढेर में एक दूसरे के ऊपर रखे गए हैं। ठीक है, क्वेश्चन कहता है यदि ए बी के ऊपर है, यहाँ पर हम लोग बनाते हैं, देखो जो ए है ए बी के ऊपर है, जो ए है मेरे भाई वो बी के ऊपर है, ठीक है, जो ए है वो बी के ऊपर है। आगे क्वेश्चन कहता है सी डी के ऊपर है, यहाँ अलग से बनाते हैं, ध्यान दीजिएगा, जो सी है वो डी के ऊपर है, जो सी है मेरे भाई ध्यान से देखिएगा, जो सी है, ठीक है, जो सी है वो डी के ऊपर है, सी डी के ऊपर है, परंतु ई के नीचे है। परंतु का प्रयोग फर्स्ट नाम के लिए यानी कि सी के लिए, सी डी के ऊपर है परंतु ई के नीचे है, इसका मतलब ई के नीचे हो जाएगा, अच्छी बात है।
अच्छा, और डी ए के ऊपर है, ए के ऊपर कौन है, डी, ए के ऊपर कौन है मेरे भाई, डी है, तो ए के ऊपर डी आएगा। और जब डी यहाँ पर आ चुका है तो डी के ऊपर कौन है, सी, और सी के ऊपर कौन है, ई। तो इसका जो यहाँ पर जो बना दिया हम लोग अरेंजमेंट एक कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। इस प्रकार से सारे एक के ऊपर रखा गया। अब क्वेश्चन पूछा है तो बीच में कौन है, ये बताइए, दो गो इधर से छांटो, दो गो इधर से छांटो, बीच में कौन बैठा है, तो डी बैठा है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन is the right answer, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर अब हम लोग चलेंगे। अगला क्वेश्चन है तीन बिंदु के विपरीत सतह ज्ञात करें। मेरे भाई काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इस प्रश्न को ध्यान से देखिएगा कि इसमें हम लोग लॉजिक क्या-क्या लगा सकते हैं। सबसे पहले देखेंगे कि तीन बिंदु के विपरीत कौन सा बिंदु वाला सरफेस होगा, तो इसको हम लोग कैसे कर, कर क्या करते हैं, ध्यान से देखिए। जब भी डाइस के यानी पासा के दो से अधिक या दो आकृति दी जाती है तो वहाँ पे हम तीन ट्रिक का यूज करते हैं। पहला ट्रिक वन कॉमन ट्रिक हम लोग देखते हैं, दूसरा ट्रिक हम लोग देखते हैं टू कॉमन ट्रिक, और तीसरा ट्रिक हमारा होता है नो कॉमन ट्रिक। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन में हम लोग टू कॉमन ट्रिक लगाएंगे ताकि जल्दी आंसर आ सकते। अगर हम इन दोनों आकृति को लेते हैं, इन दोनों आकृति को ले रहे हैं, तो यहाँ पर देख रहे हैं चार बिंदु और दो बिंदु यहाँ भी कॉमन है और चार बिंदु दो बिंदु यहाँ भी कॉमन है, तो जो कॉमन है उसे हम लोग भूल जाएंगे, जो कॉमन है उसे भूल जाएंगे। इस पहली आकृति में क्या बचा है, तीन बिंदु बचा है, और दूसरी आकृति में क्या बचा है, छह बिंदु बचा है, तो एक दूसरे का यही अपोजिट हो जाएगा, जो बचा वही एक दूसरे का अपोजिट। तो तीन का अपोजिट क्या आ गया मेरे भाई, छः आ गया, और छः को किस ऑप्शन में रखा गया है, ऑप्शन नंबर तीन में। तो ऐसे बनाते हैं, ठीक है। अच्छा एक बार और समझिए, आपको अगर समझ में नहीं आया होगा तो हमारे समझाने का मतलब क्या है। यहाँ देख रहे हैं चार बिंदु, यहाँ दो बिंदु, चार बिंदु दो बिंदु यहाँ कॉमन है, और चार बिंदु दो बिंदु इसमें भी कॉमन है, तो जो कॉमन है वो, वो कट जाता है और जो बचा वही एक दूसरे का अपोजिट हो जाएगा। इस वाले आकृति में तीन बिंदु बचा है, इस वाले आकृति में छः बिंदु बचा है, यही एक दूसरे का अपोजिट हो जाता है। तो तीन का अपोजिट कितना बिंदु होगा मेरे भाई, छह बिंदु होगा, ऑप्शन नंबर तीन। अच्छा मेरे भाई, हमें इस आकृति की जरूरत भी नहीं पड़ी, हम दो किसी भी दो आकृति को लेकर तुम क्वेश्चन को आसानी से बना सकते थे, ठीक है। चलिए अब हम लोग देखते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या है, श्रृंखला को पूरा करें। हमारे पास एक आकृति का श्रृंखला दिया हुआ है, इसमें हम लोग ज्ञात करेंगे। सबसे पहले देखेंगे कि इस चारों में चतुर्भुज है तो यहाँ पर भी चतुर्भुज आएगा, ठीक है, यहाँ पर भी चतुर्भुज आएगा, तो ये त्रिभुज वाला बिल्कुल गलत हो जाएगा, ये पंचभुज वाला बिल्कुल गलत हो जाएगा। आंख मूंद कर ये ऑप्शन नंबर तीन ऑप्शन नंबर चार गलत हो गया। अच्छा ऑप्शन नंबर हम एक और दो को कैसे चेक करेंगे, देखो जो एरो का रोटेशन चेक करो, जो एरो है पहले था इस दिशा में, अगली बार आ गया इस दिशा में, अगली बार आ गया इस दिशा में, तो एरो में क्या चेंजेज हो रही है? जो एरो है ना वो मेरे भाई क्या कर रहा है, एरो जो है वो नब्बे डिग्री एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूम रहा है, anti clockwise direction, anti clockwise clockwise direction में घूम रहा है। एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन का मतलब होता है घड़ी के चलने की विपरीत दिशा में घूम रहा है। यानी एरो पहले यहाँ पर था, अगली बार एरो यहाँ पर आ गया, अगली बार यहाँ पर आ जाएगा, तो ये बताइए फिर अगली बार एरो जो है वो यहाँ पर इस डायरेक्शन में चला जाएगा। और ऐसा ऑप्शन नंबर दो दिया है, यही सही ऑप्शन एक गलत हो जाएगा। ठीक है मेरे भाई, तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग इस क्वेश्चन को जरूर समझ चुके होंगे। अब हम लोग देखते हैं अगले नंबर प्रश्न की तरफ। चलिए अगला क्वेश्चन चौदह नंबर एनालॉजी का प्रश्न है और ये फिगर से रिलेटेड दिया गया है। यहाँ पर त्रिभुज का जो संबंध चतुर्भुज से है, त्रिभुज का जो संबंध चतुर्भुज से है, उसी प्रकार चतुर्भुज का संबंध क्वेश्चन मार्क से है। क्वेश्चन मार्क की जगह कौन सी आकृति आएगी, इसके लिए चार ऑप्शन दिया गया है। तो यहाँ पर क्या लॉजिक है मेरे दोस्त, हम सभी लोग देख रहे हैं त्रिभुज से चतुर्भुज बना, यानी त्रिभुज में तीन लाइन होती है, चतुर्भुज में चार लाइन होती है, प्लस एक लाइन का वृद्धि हुआ है। उसी प्रकार चतुर्भुज से क्वेश्चन मार्क बनने में क्या होगा, चतुर्भुज में चार लाइन होती है, प्लस वन कर देंगे तो पांच लाइन हो गई, और यहाँ पर क्वेश्चन मार्क की जगह ऑप्शन नंबर इसका चार हो जाएगा सही, क्योंकि यहाँ पर पांच लाइन दिया गया। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन की ओर अब हम लोग चलेंगे। अगला क्वेश्चन है निम्न में से विषम चुनिए, निम्न में से विषम चुनिए। यहाँ पर कौन सा ऑप्शन सही होगा यही बताना है। तो हम सभी को देख रहे हैं यहाँ पर क्या है, माइनस है, यहाँ पर क्या है, डिवाइड है, यहाँ पर क्या है, प्लस है, और यहाँ पर क्या है, एम है। ये बताइए इसमें सबसे अलग कौन हो जाएगा। देखो ध्यान से, इसमें सबसे पहले अलग कौन हो जाएगा मेरे भाई। चलिए हम आपको बता रहे हैं, ध्यान से देखिएगा। यहाँ पर ये मैथ की एक सिंबल है, ये भी मैथ के सिंबल है, ये भी मैथ का एक सिंबल है, जबकि एम है ना मेरे दोस्त, ये अंग्रेजी वर्णमाला का एक लेटर है। चाहे ऐसे भी तुम कह सकते हो, एम क्या है, अंग्रेजी वर्णमाला का एक लेटर है, आई तीनों गणित की सिंबल है। तो इसमें सबसे अलग कौन हो जाएगा, एम, ऑप्शन नंबर डी। और ऑप्शन नंबर डी को किस ऑप्शन में रखा गया है, तो ऑप्शन नंबर दो में रखा गया है। आप ऑप्शन नंबर डी को चार नहीं टिक करेंगे क्योंकि चार में बी को रखा गया है। ऑप्शन डी सही है, लेकिन इस डी को किस ऑप्शन में रखा गया है मेरे भाई, तो ऑप्शन नंबर डी दो में रखा गया है। इसका राइट आंसर ऑप्शन दो हो जाएगा। ठीक है, चलिए तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप सारे प्रश्न को बहुत ही अच्छे तरीका से समझ गए होंगे। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर SUBSCRIBE करें और साथ ही साथ बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, ताकि मैं जब वीडियो डालूं तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। ओके दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में।